रीडर के यूट्यूब चैनल पर मैं डॉक्टर मिराज अंसारी आपका स्वागत करता हूं। आज की जो हमारी अपडेट आ रही है वो बिहार तकनीकी सेवा आयोग सुख को लेकर आ रही है। इसके बारे में लगातार हमसे यूट्यूब के चैनलों पर सवाल पूछा जा रहा है कि sir B C B T S C का ayush का जो रिज़ल्ट है उसके बारे में क्या हुआ, उसका रिज़ल्ट कब आएगा, इसके बारे में वगैरह वगैरह जो है न्यूज़ हमसे पूछी जा रही है। दूसरी पूछी जा रही है कि जो इसका मामला सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है उस पर केस का क्या हुआ या क्या सुनवाई हुई। जनरली जो है कि एक अगस्त को इसके केस की सुनवाई होनी थी, तो उसके बारे में जो है कि लगातार हमसे पूछा जा रहा है, तो उसी के रिलेटेड हम अपडेट लेकर आए हैं। बिहार तकनीकी सेवा आयोग के बत्तीस सौ सत्तर जो ayush के पद हैं उसमें भर्ती को लेकर जो है कि जो भी अपडेट है वो हम लगातार होम्यो रीडर की तरफ से आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। उसी की श्रृंखला में आज हम फिर एक अपडेट लेकर आ रहे हैं और उस अपडेट पर जाने के पहले अगर आप हमारे होम्यो रीडर के यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो होम्यो रीडर के यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलिए, क्योंकि हो, होम्यो रीडर ही एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो लगातार जो है homeopathy जगत से जुड़ी हुई हर खबरों से आपको रूबरू रूबरू करता आ रहा है और करता रहेगा। तो आइए शुरू करते हैं अपडेट जो है आपका बिहार तकनीकी सेवा आयोग बत्तीस सौ सत्तर ayush के पदों के बारे में। BTSC ayush 3270 पदों के लिए जो अपडेट आ रही है वो हम आपको बता दें कि माननीय जो है सुप्रीम कोर्ट से आ रही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया में एक जो है अपील करी गई थी, उस अपील या उस जो है कि केस का रिजल्ट जो है आ चुका है और इस केस के बारे में हम आपको बताएंगे। जनरली ये केस किया गया था आयुर्वेद, यूनानी और होम्योपैथ का जो आ, सीट बंटवारा है वो पचास ट्वेंटी पचास, बीस और तीस के हिसाब से होना चाहिए। तो इसी हिसाब से जो है कि जनरली जो है इस पे केस किया गया था कि जो आयुर्वेद का सीट है वो पचास परसेंट, homeopathy का तीस और यूनानी का जो है बीस परसेंट सीट है। उसको सीटों के बंटवारे को लेकर एक केस किया गया था कि सीटों की बंटवारे में असमानता है, उसको लेकर एक सीट पूरा केस किया गया था। और उनका कहना था कि जो homeopathy के कॉलेजेस हैं वो बिहार में ज़्यादा है, तो इसलिए सीटों का बंटवारा जो है उस तरह नहीं हुआ है, समतुल्य नहीं हुआ है जैसा होना चाहिए। तो उसको लेकर ये जो है कि माननीय सुप्रीम कोर्ट में एक केस चल रहा था और माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इस केस को डिस्पोज कर दिया, यानी कि जो पहले का रेशियो है आयुर्वेद का पचास, यूनानी का बीस और होम्योपैथ का तीस वाला जो रूल है वो सेम वही रूल पर जो है सीटों का बंटवारा होगा, उसमें कोई रद्दोबदल नहीं किया जाएगा। यानी कि जो पुराना जो भी राज्य सरकार जो है उस अपने अनुसार जो है सीटों का बंटवारा कर सकती है। तो इस कंडीशन में जो है माननीय सुप्रीम कोर्ट ने मामले को डिस्पोज कर दिया है, जिसकी हियरिंग आज थी एक आठ यानी एक अगस्त 2022 को जो हियरिंग थी उसमें जो है इस मामले को डिस्पोज कर दिया गया है। अब कुल मिला के अगर देखा जाए तो जो इसकी भर्ती थी, भर्ती पर यानी कि जो स्टे लगा हुआ था या जो रुकावट आ रही थी भर्ती होने में या उसके रिजल्ट जारी करने में, वो लगभग अब जो ये प्रॉब्लम थी वो समाप्त हो चुकी है। अब जो है अब मामला जो है बिहार तकनीकी सेवा आयोग के पास है कि वो आखिर रिजल्ट कब जारी करता है, क्योंकि अब कोई कोर्ट केस नहीं है इस मामले में, जहाँ तक मुझे संज्ञान में है। तो उस कंडीशन में अब ये मामला आगे बढ़ सकता है और बहुत जल्दी इसमें रिजल्ट आ सकते हैं। बहुत लोगों का सवाल आता है कि सर बार बार आप बता रहे हैं कि रिजल्ट जल्दी आएगा, तो भाई जब हम हमें जो सूचना मिलती है या जो सूचना का आधार होता है हम उसी अनुसार से बताएंगे। ऑफिशियली जो है अनऑफिशियली हम आपको कोई भी ऐसी जानकारी नहीं देंगे जो हम जो है अनऑफिशियली कोई भी जानकारी नहीं दे पाएंगे। हम आपको सिर्फ ऑफिशियली जो भी जानकारी है जो आएगी हम उसके बारे में ही हम आपको जानकारी दे पाएंगे। तो उसके अनुसार से मैं आपको इतना बता सकता हूँ, अब तक जो लग रहा है अनुमानतः जो उम्मीद करी जा रही है कि अब जो है इसका कोर्ट का जो केस है लगभग डिस्पोज हो चुका है या डिस्पोज कर दिया गया है। तो उस कंडीशन में जनरली देखा जाए तो अब बहुत जल्द ही इसके रिजल्ट आने की संभावना पूरी तरह प्रबल हो गई है। अब जो है कि अब ये बिहार तकनीकी सेवा आयोग को तय करना है कि वो रिजल्ट कब निकालेगा, लेकिन क्योंकि जो चीज़ें रुकावट दे रही थी या ऑब्स्टिकल थी वो सभी चीज़ें जो है अब लगभग ख़त्म हो चुकी हैं। तो अब मामला जो है बिहार तकनीकी सेवा आयोग के पाले में है कि वो जल्द से जल्द रिजल्ट को जारी करे, क्योंकि बहुत से प्रतियोगी जो छात्र हैं, जो होम्योपैथ, आयुर्वेद और यूनानी के जो homeopathy डॉक्टर्स हैं, वो अपनी नौकरी का इंतज़ार कर रहे हैं और जो भी योग्य डॉक्टर हैं उन सबको जल्द से जल्द नियुक्ति हो, यही हमारी शुभकामना है होम्यो रीडर की तरफ से। और आप होम्यो रीडर को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलिएगा। आपको ये जानकारी कैसी लगी हमें ज़रूर बताइएगा और साथ में हम आपको निवेदन करते हैं कि आपके अगर कोई भी सवाल हो होम्यो रीडर से तो आप ज़रूर पूछिए। आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं और और भी कोई खबर हो या इससे रिलेटेड जो है बिहार तकनीकी सेवा आयोग बत्तीस सौ सत्तर पदों से रिलेटेड अगर आपके पास कोई भी जानकारी हो तो आप हमें जो है शेयर करिए और हमें बताइए। अगर इसमें हमने जो है कि कोई भी गलतियां की हैं तो आप हमें ज़रूर बता सकते हैं। होम्यो रीडर देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। सोसाइटी की तरफ से लखनऊ में जो है एक सेमिनार होने वाला है। पाँच और छः नवंबर 2022 को ये सेमिनार होगा और इसमें जो है homeopathy के बहुत बड़े महारथी जिसको फारूक डॉक्टर फारूक जे मास्टर हैं वो भी उपस्थित हो रहे हैं। तो आप इस सेमिनार में हिस्सा ले सकते हैं। और जो भी इच्छुक लोग हों वो सेमिनार में हिस्सा लेने के लिए, सेमिनार में पधारने के लिए मैं इसमें लिंक में एक नंबर भी दे दे रहा हूँ। उस नंबर पे आप कॉल करके सेमिनार में हिस्सा लेने के लिए अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं, क्योंकि ये जो सेमिनार है ये बर्नेट के सहायता और भी अन्य कंपनियां हैं जो इसमें जो है कि स्पॉन्सरशिप दे रही हैं, जिसके थ्रू ये आवे आ, ये आयोजन हो रहा है। और एक बहुत ही बड़ा सेमिनार है हनीमैन एजुकेशनल डेवलपमेंट सोसाइटी की तरफ से। तो इसमें अगर आप सेमिनार में हिस्सा लेना चाहते हैं तो डॉक्टर सिबली मजहर से बताए हुए फ़ोन नंबर पे आप कॉल करके जो है जानकारी ले सकते हैं और इसमें अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो होम्यो रीडर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।